टौप फो बैस्टाप फर वीडियो एड़िंगे लिए तो याइर अगर आपने नापको बताढ़ नापको बतादे लूश्य के लिए बैस्टाप फेन deblo का करना है आप कर सकते हो अगर आपने गी घिमींग करने है हाई क पिडिमिंग कर और आप आपको Office Work के लिए चाहिए student हो पढते हो प्ढ़ते हो आपके लिए best deal होनेे वाले अगर आपने ओफ-लाइँ काम करना है जा क्लासेज बरह लगानों है अगर आपने online classes लगानों है आपके लिए बहुत अग्ड़े होने वाले प्लस अग kehwater प्रोग्रामिंग करना कोडिंग करने उसके बाद भाई अगर आपने कोई भी हैवी सॉफ्टर भी यूज़ करना है आप इसली नॉर्मली कर सकोंगे तो बात करते हैं सीधा नमबर फो की नमबर फो की बात करें नमबर फो पर यार मैंने रख्या मैं नोट्बुक होरीजन को इस लैपटाप की बात करो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इनकी बिल्ड क्वाल्टी प्लस इसका डिजाइन वह बहुत ज्यादा इसको सूड करता है प्लस एम मैं ब्रेंडे प्लस अगर आपको कूँ काम ऐसा कि आपको कीबूर पे ज्यादा काम करना पड करना प्लस अगर आप गीमिंग वगारा भी करना जाते हो आप कर सकते हो आपको ग्राफिक कार की बात करूं आपको MX350 2GB ग्राफिक कार मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते आप 10th generation के साथ देखने को मिलगा तो स्पैसिफिकेशन के अकॉर्डिंग देखा जाए लैप्टव पूरा ल आपको 8GB RAM मिल जाते है प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाते है ग्राफिक कार की बात करो आपको नवीडिया MX3502GB देखने को मिल जाता है अपको बैंटरी की बात करो आपको 10 hours का बैंटरी backup परवाइड कर देता है प्राइस की बात करो आपको 51,000 के बजट में MI Notebook Horizon देखन को मिलता है कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते है लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता so that's why मैंने इसको number 4 पर रखा तो आप इस चीज़ को दियान में रखना कि आपको RAM upgrade करने का option नहीं मिलता जो कि सच में एक मानस पर आ जाता है तो आप देख लेना अगर आपको ये laptop जो है वो सही लगता है आप उसके और जा सकते हो अगर आपकी कोई requirement है कि आपको 8GB RAM minimum बहुत है यार अगर आपको इतने ही मतलब सही लगती है तो आप इसके और जा सकते हो अगर आपको 8GB RAM नहीं सही आपको कोई काम ऐसा है कि आपको 16GB RAM चाहिए अगर आपको 32GB RAM चाहिए तो आपके लिए ये laptop बिल्कुल भी नहीं बना इसलिए तो मैंने इसको number 4 पर रखा अभी आगे बात करते है number 3 की number 3 की बात करो number 3 पर यार मैंने रखा इस सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ अगर आपका प्लेट 50,000 से कम है तो ये laptop आपको 45,000 के बचल में मिल जाता है 45,000 के बचल में आपको specification पूरे loaded मिल जाते हैं बहुत अगड़े specification में मैं आपको बताते हैं सीधी बात करते हैं specification की तो याँ डिस्प्ले की बातों को 40 इंच फ्लेश्टी प्लस डिस्प्ले मिल जाती जो की आई प्रेस पैनल डिस्प्ले प्रोसेसर की बातों को आई फाइफ टैंट इन जनवरेशन के साथ मिलता है storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाते एकस्पेंडेबल आप कर सकते हो बस आपको 512GB SSD के benefit की अगर मैं बात करूं तो SSD का benefit यह होता है अगर आप टाटाव गराज जल्दी ट्रांसफर करना जाते हो तो आपके लिए बहुत benefit करेगी as comparison किया जा है HDD के साथ HDD की speed बहुत बहुत लेनी चाहिए अगर आप टाटाव गराज ज्यादा ट्रांसफर करते हो ग्राफिक काड़ की बात करूं आपको नवीड है G4 MX 350 देखने को मिल जाएगा तो यह मैं आपको बता दिये ispire5 के भी अगर मैं specification के according देखा जो तो बहुत ज्यादा सही है बही आपको फॉड़ीफाउट के बज़िट से लेके 50,000 के बज़िट तक यह laptop देखने को मिल जाता है तो बही अगर आपने office बर के लिए चाहिए student हो पढ़ते हो पढ़ाते हो अगर programming करने है coding करने है को heavy software यूज करना है video editing करना जाते हो या gaming करना जाते हो आप इस पे कर सकते हो आपको 2GB graphic card मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते है जिसको आप upgrade कर सकते हो 16GB तक अगर आपने video editing करने है तो बही मैं आपको recommend करना जाता हूँ आपने 16GB RAM के और minimum चल जाना है उसको upgrade कर लेना आपके लिए ही benefit हो होने वाला अगर अगर आप कुछ भी पूछना जाते हो comment section में comment कर सकते हो जो मैंने link वगरा description box में दिया हूँ है अभी आगे बात करते है number 2 की तो अभी बात करते है number 2 की लेकिन मैं आपको कहा देना जाता हूँ number 2 and number 1 को दोनों को मैंने combine कर दिया because दोनों ही laptop जो वह Acer की आ देता हूँ भी अगर आपको office work के लिए चाहिए अगर आपको gaming design नहीं चाहिए तो Acer ispire 7 आपके लिए perfect deal हो सकता है but अगर आपको gaming design चाहिए अगर आपको gaming design से matter कुछ भी नहीं करता आपको specification loaded चाहिए का अगर आपने कोई heavy software use करना है gaming करना है video editing करना है आपके लिए best होने gaming करना जाते हो मैंने आपको बता दिया अगर आपको office work के लिए चाहिए मैंने आपको भी बता दिया अभी बात करते हैं दोनों के main specification की थोड़ा से deeply बात कर लेते हैं तो यह display की बातों को 15.6 inch full HD plus display मिल जाती है जो की 16 refresh rate के साथ आती है तो 16 refresh rate यार average display होती है इतना तगरा भ प्लस आपको 5GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार्ड की बातों को GTX 16504 GB मिल जाता हूँ प्रेणी सेस्तर की बातों को window 10 मिल जाती है प्लस आपको fingerprint वगारा भी देखने को मिलेगा battery की बात करूं आपको 7 hours का battery backup provide कर देता है price की बात करूं इसका price आपको 50,000 से लेके 54,000 क देखने को मिल जाएगा तो यहर अभी बात करते हैं इस से नीट्रो फार्ग की तो डिस्प्ले की बातों को 50.6 इस प्लस IPS पैनल डिस्प्ले मिल जाती है जो की 16 रिफ्रेश्चेट के साथ आती है पर सासर की बात करूं इसमें भी आपको आपको फिफ्टी सावन थाउसन के बजड़ में इस से नीट्रो फार्ग देखने को मिल जाएगा तो यहर मिल स्पैस्फिकेशन मैं आपको दोनों ही लैपटाप्स के बता दिये मुझे पता है मैंने जो आपको लैपटो बताए उनका प्राइस की बात करों आपको प्राइ से अपर चला जाता है तो यहर अगर आप एक्सटा पी कर सकते हो तो मैं आपको कहना चाहता हूं आपके लिए यह दोनों लैपटोप बहुत तगड़े होने वाले अगर आप एक्सटा थोड़ा सा भी पी कर सकते हो तो आप एस से नीट्रो फाइब के और जा सकते हो अगर इसको गेविंग डिजान नहीं चाहिए तो इससे डिजार आपके लिए पर फैक्ट अर अगर मतलब अगर आपका पज़त हुआस शाजा से भी कम है तो इस से रिस पाइर फाइब आपके लिए बेस्त इअज पर तागड़ा है उस प्राइज में इस अर बहुत तगड़ा ह तो यार अभी मैंने आपको टॉफ फूर लाप्टाप बता दिया जो कि आपके लिए पॉफएट डील हो जकता है अगर आप कोई भी हैवी साफ्टियो यूज़ करना जाते हो पढ़ते हो पढ़ते हो पढ़ाते हो आफिस बार के लिए चाहिए प्रोग्रामिंग करना कोडिं सब्सक्राब विडियो को दे लाइक एंड इस्ट्राइब को लिए फॉलो लिंक आपको डिस्क्रेप्शिन बॉक्स में देखने को मिल जागा उसको चाहट को लना मिलते नाक्स्ट वीडियो में ने वीडिको साथ तेंक्यू